हेलो जी, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से welcome आपके अपने चैनल में। तो जी दिन है संडे का, तारीख है तेरह अगस्त, यानी मेरे जन्मदिन का आज का दिन है। और आप लोगों ने ढेर भर भर के भर भर के खूब मतलब भर भर के जो है आप लोगों ने कल मुझे प्यार दिया, आशीर्वाद दिया, इतनी सारी विशेस जो दिए हैं उनके लिए thank you, thank you so much. और आज जो है एक संजय की आईडी से कमेंट आता है मीना का, आज उनका भी बर्थडे है, तो मेरी तरफ से हैप्पी बर्थडे मीना। और शाम का ये टाइम है और इस वक्त मैं कर रही हूँ अपने पूजा पाठ और उसके बाद केक कटिंग वगैरह करेंगे। ज़्यादा कुछ तो हम लोगों ने जो है सेलिब्रेशन का कुछ किया नहीं, क्योंकि दिन में क्या हुआ कि दिन में मेरा भाई आया हुआ था कोथली लेकर, और दिन में हमने थोड़ा बहुत जो है बाहर से ऑर्डर कर लिया था खाने का, और वो इतना हैवी हो गया कि रात को ज़्यादा कुछ खाने का मन नहीं किया। दोपहर की थोड़ी बहुत जो खाना जो मंगवाया था ना, तो दोपहर की थोड़ी सी सब्ज़ी बची हुई थी और सबका पेट इतना ओवरलोड था, बच्चों ने एक एक सबने एक एक रोटी जो है वो खाई, केक वगैरह खाया, आइसक्रीम मंगाई हुई थी वो खाई, तो ज़्यादा कुछ नहीं, बस चार पाँच रोटियाँ ही मैंने सेकी थी। किसी की इच्छा ही नहीं हो रही थी कुछ खाने की दिन में, क्योंकि खाना बहुत ज़्यादा हैवी जो है वो हो गया था। और ये है हमारा बर्थडे का केक, उल्टा दिखाई दे रहा है, पता नहीं क्यों क्लिप उल्टी हो गई है कि क्या चक्कर है। और वीडियो में जो है वो हस्बैंड नहीं आ रहे हैं, आप लोगों के भी बहुत सारे कमेंट आते हैं तो वो जी नहीं आते हैं वीडियो में। अब मैं हाथ पकड़ के मैं कैसे लेकर आऊँ, तो यहाँ पर जो है जन्मदिन मेरा है और सेलिब्रेट करने के लिए जो है वो बच्चों को चाहिए होता है। और हमारा तो बहाना होता है भी बर्थडे के लिए केक वेक कटिंग ये सब, बर्थडे केक तो जो है बच्चों के लिए ही कटता है, और ये सब सेलिब्रेशन का एक छोटा सा बहाना होता है, बच्चे जो है वो खुश हो जाते हैं। और हिमांक और वरुण की जल्दी आप देखो कि मतलब रुका ही नहीं जा रहा, और वो मेरे फेस पे लगा रहा था, मैं कहा नहीं मेरे फेस पे कोई नहीं लगाएगा। और अब मैं आपको मिल रही हूँ सुबह करीबन जो है साढ़े पाँच का टाइम हो गया है। पाँच बजे अपना उठ गई थी, अपना बेसिक के सारे काम ख़त्म करके लग गई हूँ अपने कामों में। और रात को ये कपड़े धोए थे, सुखाए थे, तो सुबह सुबह मैं उतार कर ले आई हूँ। एक ड्रेस उतारने के लिए मुझे जाना था, फिर मैंने सोचा एक ड्रेस क्या उतारूँगी, बाद सारे कपड़े उतार कर जो है वो ले आती हूँ। तो सारे कपड़े यहीं डाल दिए हैं। और आज सिर्फ जो है वरुण, तो वरुण के आज स्विमिंग है और हिमांक का आज चौदह अगस्त है, कल इंडिपेंडेंस डे है, तो पंद्रह अगस्त के दिन जो है मे भी शायद हिमांक की छुट्टी है, तो फंक्शन आज जो है स्कूल में है, तो वरुण हिमांक की कोई क्लास वगैरह जो है वो आ, मतलब नहीं लगनी है, सिर्फ फंक्शन के लिए उसको तैयार कर, उसकी ड्रेस आई हुई स्कूल से, तो फंक्शन के लिए तैयार करके उसको जो है वो भेजना है। और अपने सबसे पहले उठते ही मेरा काम होता है, रात को जब भी एक ही काम होता है और सुबह उठते ही सबसे पहले मेरा एक काम होता है कि उठते ही मैं कैंपर में पानी भरती हूँ और बर्फ़ जो है उसके अंदर डाल देती हूँ। सब्ज़ी की तैयारी यहाँ पे चल रही है और मैंने सोचा था कि पहले कुछ और बनाऊंगी, लेकिन सब्जियाँ वगैरह चेक करी तो मेरा मूड चेंज हो गया। पहले मैंने आलू शिमला मिर्च सोचा था, शिमला मिर्च को मैंने निकाल दिया, फिर मैंने जो है आलू और जो है गोभी, पत्ता गोभी जो है मैंने सोचा ये मैं बना लेती हूँ। और सूट भी कल का मेरा जो है आप लोगों को बहुत बहुत ज़्यादा पसंद जो है वो आया है। और बर्थडे का, जन्मदिन का क्या रहता है कि छोटा सा ये रहता है कि बच्चों को ही कि उनको केक वेक खाने का बच्चों का ज़्यादा रहता है ना कि उनको ख़ासकर ख़ासकर क्या दोनों ही बच्चों को ये रहता है कि हाँ कि हमें केक काटना है, सेलिब्रेट करना है। सुबह से ही जो है दोनों बच्चे मम्मी केक लेकर आएंगे, मम्मी ये करेंगे, मम्मी वो करेंगे। लेकिन ज़्यादा गर्मी इतनी थी, बहुत ज़्यादा, ज़्यादा कुछ भी करने का मन भी नहीं किया। और दोपहर को सबका पेट इतना फुल हो गया बहुत ज़्यादा। और साइड में आप ये जितना भी सामान आप देख रहे हैं ना, केले हैं और भी फ्रूट्स वगैरह हैं, दो तरह का घेवर है, अच्छा मट्ठी वगैरह हैं, खट मतलब मीठे वाली भी, नमकीन वाली भी, काफ़ी सारा सामान है। तो कल जो है वो भाई आया था सीधा लेकर, तो वही जो है वो रखा हुआ है। और यहाँ पर जो है साथ साथ में तड़का लगाने की तैयारी जो है वो मैं कर लेती हूँ। वरुण जो है वो चला गया नहाने, साथ में हस्बैंड को भी उठा दिया था क्योंकि उनको भी साथ साथ में जल्दी निकलना है। तो आज तीनों का टिफ़िन जो है वो रेडी होने वाला है। बाहर तो आज खाना नहीं जाएगा, सिर्फ हस्बैंड के लिए जो है वो खाना बनने वाला है। और काफ़ी सारे कमेंट मेरे पास आए भी हैं कि दीदी आप जो है जब से अपने पहले वाले रूटीन पर आई हैं, पहले वाला रूटीन प्रॉपर आप अपना शेयर कर रही हैं, आपकी वीडियोस देख के और भी ज़्यादा जो है वो अच्छा लग रहा है। प्रॉपर आप जो मॉर्निंग रूटीन चार बजे का आप शेयर करती थी कि चार बजे उठने के बाद आप कैसे कुछ जो है अपना सारा घर का काम दो बच्चों के साथ, घर का बाहर का कैसे मैनेज करती हैं आप। और मतलब मैं कोशिश पूरी करती हूँ कि जब तक धूप अपनी चरम सीमा पर पहुँचे, यानी करीबन नौ या दस बजे तक, लास्ट मेरा दस बजे होता है कि दस बजे तक मैं अपने घर के सारे काम जो है वो निपटा लूँ। क्योंकि क्या है ना, सुबह आप ये मान के चलिए साढ़े पाँच से छः से लेकर आठ बजे तक तो बिल्कुल बिल्कुल भी सांस लेने की फुर्सत नहीं होती है। बच्चों को तैयार करना, सबका लंच तैयार करना, तीन लंच बॉक्स जो है वो तैयार करने होते हैं, दो बच्चों के होते हैं, हस्बैंड का होता है, फिर हिमांक को भी तैयार करना होता है, हिमांक का स्कूल का काम देखना होता है, उसकी डे वाइज बुक्स वगैरह रखनी होती हैं, बहुत सारे काम जो उनकी स्कूल की ड्रेस वगैरह जो है वो प्रेस करना होता है, बहुत सारे हो जाते हैं। और बाहर के भी मेरे काम बहुत सारे होते हैं। आप लोगों को पता है कि हस्बैंड की ड्यूटी ऐसे ही नाइट शिफ्ट वगैरह चलती रहती है, और तो घर के जितने भी अंदर बाहर के जितने भी काम होते हैं सारे काम जो है वो मैं निपटाती हूँ। और जिस दिन ये होता है कि आज तो बाहर जाना है, ये काम कर कर आना, उस दिन तो मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि नौ बजे तक काम मेरे सारे ख़त्म हो जाए और सवा नौ बजे तक मैं उस काम करने के लिए निकल जाऊँ। क्योंकि मार्केट भी हमारे यहाँ करीबन दस बजे जो है वो खुलनी शुरू होती है, तो उससे पहले जाने का तो आ, कि मतलब फ़ायदा नहीं होता है कि हाँ मैं किसी भी मतलब जिस भी काम के लिए मैं जा रही हूँ तो इतने सुबह नौ बजे ही जाकर मैं बैठ जाऊँ, तो इतने जल्दी जाने का भी कोई फ़ायदा नहीं होता है। और फॉइल पेपर जो है वो मेरा ख़त्म हो गया है, मैं ऑर्डर करना भूल गई, तो फॉइल पेपर भी जो है बच्चों के लिए मैं करूँगी ऑर्डर। यहाँ पर दोनों बच्चों के लंच हो गए हैं पैक।
और आज वरुण के पापा उसको छोड़ने के लिए जाएंगे, मैं नहीं जाने वाली हूँ। साथ साथ में बच्चों की, क्योंकि सुबह इसमें बर्फ़ डाल देती हूँ ना तो काफ़ी जो है वो राहत मिल जाती है। इस टाइम बच्चों को मैं बॉटल्स में ठंडा पानी भर के जो है वो देती हूँ। तो दोनों बच्चों को ये रहता है कि दो तीन दो पीरियड तो एक बॉटल जो है वो चल जाती है, फिर बाद में जो है रिफ़िल जो है टीचर्स वो करवा देती हैं, क्योंकि गर्मी इतनी है, बार बार रिफ़िल जो है वो करवाना पड़ता है। साथ में जो है इस बच्चों के लिए मैं बना रही हूँ बनाना शेक, और बहुत दिन के लिए के बाद ही जो है बनाना शेक बना रही हूँ, क्योंकि वरुण की तो इच्छा थी थोड़ा बहुत ना शाम का केक बचा हुआ है, ज़्यादा बड़ा तो हम लेकर नहीं आए थे, क्योंकि मेरे को ये था कि ज़्यादा बड़ा लेकर आएंगे तो हिमांक जितना दिखेगा उतना मीठा खाने की कोशिश करेगा। तो हल्का फुल्का ही जो छोटा सबसे छोटे साइज़ वाला केक जो है वो लेकर आए थे कि ये था कि बच्चे अगर बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं तो बच्चे जो है वो खुश हो जाएंगे, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। और फिर इस वरुण की तो ये था कि मम्मी मैं अभी जो है वो केक खा लूँ, और हिमांक को ये था कि केक मेरे को लंच में दे दे कोई, कि लंच में मैं केक लेकर जाऊँ। मैंने दोनों को मना किया, नहीं कोई भी लंच में जो है ना तो अभी सुबह सुबह मिलेगा और ना ही जो है लंच में मिलने वाला है। लंच में मैं कभी टिफ़िन में ख़राब हो जाएगा, और सुबह सुबह अभी बनाना शेक बनाना है तो सुबह सुबह भी जो है वो नहीं मिलने वाला है। और वापस आने के बाद जो है बच्चे खा लेंगे, मैं तो नहीं लेने वाली हूँ, क्योंकि हाँ वरुण जो है वरुण के लिए बचा के रखूँगी। हिमांक ऑलरेडी बहुत खा चुका है, क्योंकि हिमांक को ज़्यादा मीठा हम देते भी नहीं हैं इसीलिए। और दोनों बच्चे चले गए, हस्बैंड भी चले गए। अब आ गई थी मैं नीचे, और नीचे सबसे पहले अपना मेन दरवाज़ा जो है अच्छे से, जैसे मैं पहले भी बताती हूँ कि अच्छे से उसको क्लीन करती हूँ। और एक साथ साथ में मैंने यहाँ पे भी जो है वो थोड़ा सा पेंट वाली जो ब्रश है ना ये रखती हूँ मैं अपने साथ, इस पर भी जो है वो लगा दिया, क्योंकि हल्की फुल्की धूप जो है वो जम ही जाती है। और सुबह सुबह अब आज अपने जो है chimney की cleaning भी जो है कर ही लेते हैं, क्योंकि बहुत टाइम से chimney की cleaning मैंने नहीं करी है, दो महीने हो गए और नहीं कर पाई थी मैं। यहाँ पर जो है मैंने गीज़र गर्म कर लिया था, पानी जो है इसके अंदर मैंने लिया डाल, और पानी जो हल्का फुल्का, मेरे पास है ना ऐसा कोई बड़ा टब है नहीं, और अभी इसको साफ़ भी करना था तो साथ साथ में जो है वॉश बेसिन भी, सिंक भी मेरा खाली नहीं था कि सिंक में रख के अगर मैं करती तो। मैंने क्या किया कि एक बार अच्छे से जो है वो गर्म पानी से इनको में से इसको जो निकाल लिया है, और उसके बाद साथ साथ में एक डोली जो है पूरा भर के तीन लीटर वाली मैं लेकर आई हूँ, और साथ साथ में स्क्रब वगैरह लगा के इसको अच्छे से क्लीन कर दूंगी। आप ये मान के चलिए आज तो करीबन एक बड़े वाली बाल्टी यानी गीज़र जो है तीन लीटर का है किचन में, तो तीन लीटर वाला गीज़र तीन बार मैंने तीन तीन लीटर वाली जो है वो डोली पूरी भरी। आप ये देख सकते हो कितना गंद चिकनापन जो है बिल्कुल क्या बोलते हैं उसको मुझे पता नहीं, चिट्टा चिट्टा जो होता है ना, बिल्कुल ऐसा जो है वो निकल रहा था। क्योंकि एक लंबा टाइम हो गया इसलिए जो है वो cleaning नहीं हो पाई थी, और इसी वजह से जो है इतना चिट्टा चिट्टा जो है वो निकल रहा था। लेकिन धीरे धीरे करके जो है मैंने इसको जो है अच्छे से जो है वो कर दिया था क्लीन, और हेल्पर भी मेरी आ गई थी, वो अपने काम जो है वो कर रही थी और मैं अपने कामों में जो है वो लगी हुई थी। मैं ऐसा नहीं है कि मैंने हेल्पर को लगा के रखा हो तो सारा काम जो है उसके ऊपर छोड़ देती हूँ मैं।
साथ साथ में मैं भी हेल्प जो है कामों को लेकर कराती रहती हूँ। कभी कभी ऐसा होता है कि वो आती है उससे पहले झाड़ू वगैरह ऊपर का मैं लगा देती हूँ, मुझे लगता है कि हाँ लगा देना चाहिए, तो मैं कभी कभी जो है वो लगा देती हूँ। कई बार क्या होता है आजकल वो लेट आ रही है क्योंकि उनके घर में क्या है कि I think उनकी भाभी को, उनने उनकी बहू को जो है वो बेटा हुआ है, तो बच्चा पैदा हुआ उनके घर में, तो इसलिए वो थोड़ा सा ना आजकल लेट ही आती है। सुबह हमारे घर पे नौ साढ़े नौ बजे के आसपास आती है और अदरवाइज़ पहले तो सुबह साढ़े सात बजे तक आ जाती थी। तो मैं कहा कोई बात नहीं, थोड़ा सा लेट भी आ जाओगे तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। और इसलिए थोड़ी बहुत वो आती है ना, उससे पहले जितना काम हो सकता है मैं कर लेती हूँ, थोड़ी बहुत उसकी हेल्प साथ साथ में करा देती हूँ ताकि वो अपना काम निपटा कर जल्दी से अपने घर जो है वो चली जाए। सुबह का तो अपना वो अपने वहाँ से जो है वो कर करा के तब जो है वो आती है। तो देखिए साथ साथ में chimney की हमारी भी जो है वो बहुत अच्छे से क्लीनिंग हो गई है। और अभी व्लॉग का एंड कर लेते हैं, यहीं पे मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। फर्स्ट टाइम विजिट करा लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much for watching.